Hey guys, welcome back to another video. और आज हम देखने वाले हैं बायोटेक्नोलॉजी की यूनिट वन का लेक्चर नंबर टू। और इससे पहले वाले वीडियो में हमने देखा था कि enzyme immobilization क्या होता है और उसके बारे में हम जो बेसिक जानकारी थी वो सारी चीज़ें हमने देखी थी। और उसमें हमने देखे थे कि कौन-कौन से जो मेथड होते हैं enzyme immobilization में यूज करने वाले, तो उन सभी के बारे में हमने जाना था। लेकिन आज हम देखने वाले हैं उन्हीं जो मेथड्स के बारे में उनकी पूरी डिटेल के किस तरह से जो है हर मेथड को यूज किया जाता है enzyme immobilization में। और बेसिकली हमने पिछले वाले चैप्टर में बहुत ही आसान तरीके से समझा था कि क्या होता है enzyme immobilization. और बेसिकली हमने अचार बनाना सीखा था कि कैसे हम जो है आम को जो है प्रिजर्व करके रखते हैं ताकि हम उसे पूरी साल खा सकें। तो इसी तरह से एंजाइम जो इमोबिलाइजेशन होता है उसमें क्या है, एंजाइम को जो है कैरियर की हेल्प से उसे प्रिजर्व करके रखा जाता है ताकि हम उसे जब हमें इसकी ज़रूरत पड़े तब हम उसका इस्तेमाल कर सकें। और इसलिए जो है enzyme immobilization किया जाता है। तो सारी चीज़ें हमने समझी थी, पिछला वाला वीडियो आपने नहीं देखा तो जाके आप देख लेना। तो आज हम बात करने वाले हैं उसी के पार्ट टू की, जिसमें हम सारे मेथड्स के बारे में देखेंगे कि कौन-कौन से मेथड यूज किए जाते हैं, किस तरह से यूज किए जाते हैं और क्या उनके फ़ायदे हैं, क्या उनके नुकसान हैं। तो सारी चीज़ों के बारे में समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसमें हम सबसे पहला जो मेथड देखेंगे enzyme immobilization का, तो सबसे पहला आता है हमारा एडजॉर्प्शन मेथड। तो एडजॉर्प्शन क्या होता है? तो ये एब्जॉर्प्शन नहीं है, क्योंकि एब्जॉर्प्शन में क्या होता है, जैसे सपोज let's let suppose के हम कोई कॉटन बॉल ले लेते हैं, कोई रुई ले लेते हैं, अगर हम उसके ऊपर पानी डालते हैं तो वो क्या है, पानी को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेगी, है ना। तो एब्जॉर्ब करना मतलब वो अपने अंदर पानी को एब्जॉर्ब कर लेगी, लेकिन एडजॉर्ब का मतलब होता है कि किसी सरफेस पे कोई चीज़ आके चिपक जाना, है ना। तो जैसे हम अपने हाथ पे थोड़ा सा गम लपेट लें और फिर क्या है, अगर कोई भी चीज़ आती है हमारे हाथ पे तो वो क्या है, चिपक जाएगी हाथ से, है ना। तो कुछ इस तरह से जो एडजॉर्प्शन काम करता है, यानी वो, वो यानी कोई भी चीज़ क्या है उसके सरफेस पे चिपक जाए तो उसे हम एडजॉर्प्शन बोलते हैं। तो पहला मेथड होता है हमारा एडजॉर्प्शन। तो ये किस तरह से काम करता है, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जो enzyme immobilization रहता है उसमें दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, एक तो एंजाइम की और एक कैरियर की, है ना। तो जो एंजाइम होता है उसे हम प्रिजर्व करते हैं with the help of carrier. तो कैरियर क्या है, उसके चारों ओर प्रोटेक्शन बनाता है ताकि वो क्या है, एंजाइम जो है वो सेफ रहे और जब हमें यूज करना रहता है तो कैरियर को हम अलग कर देते हैं और एंजाइम का जो यूज कर लेते हैं। तो सबसे पहला है हमारा एडजॉर्प्शन। तो उसमें क्या है, जैसे लेट सपोज ये हमारा एंजाइम है, ये जो आपको बॉक्स जैसा दिख रहा है तो ये हमारा एंजाइम है और इसके ऊपर हम क्या है, जो कैरियर होते हैं उन्हें एक तरह से छिड़क देते हैं, नमक की तरह ऊपर से हम छिड़क देते हैं। तो कैरियर क्या है, इसके ऊपर जाके इस तरह से जो है चिपक जाते हैं, बहुत सारे कैरियर इस तरह से चिपक जाते हैं और क्या है, जो पूरा एंजाइम है इसको अच्छे तरीके से जो है कवर कर लेते हैं। तो ये हमारा एडजॉर्प्शन मेथड होता है कि एंजाइम का जो सरफेस है उसके ऊपर आके कैरियर चिपक गए, तो बस इस तरह से हमारा क्या है, ये जो एंजाइम है वो एक तरह से जो है सेफ हो गया अंदर उनके। तो adsorption is a surface phenomena in which carrier molecule get added on the surface of enzyme molecule and make a weak complex which is connected by van der Waals force of hydrogen bond.
तो एडजॉर्प्शन क्या होता है कि एक तरह से सरफेस फिनोमेना होता है जिस पे क्या है जो कैरियर के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो क्या है एंजाइम का जो सरफेस है उसके ऊपर क्या है चिपक जाते हैं, यानी एडल हो जाते हैं। और क्या करते हैं, एक वीक कॉम्प्लेक्स बनाते हैं। वीक कॉम्प्लेक्स का मतलब जो ये जो एंजाइम है ना और आ, ये जो मॉलिक्यूल्स हैं, कैरियर मॉलिक्यूल्स हैं, वो क्या है एंजाइम से चिपक गए। और वो चिपके किसकी वजह से, एक फोर्स होता है जिसे हम बोलते हैं वैन डर वाल फोर्स। और इनके बीच में जो एक कनेक्टिंग कनेक्ट कौन करता है, एक बॉन्ड होता है जिसे हम हाइड्रोजन बॉन्ड बोलते हैं। तो ये जो कैरियर के मॉलिक्यूल्स हैं ये क्या है वैन डर वाल फोर्स के थ्रू हाइड्रोजन बॉन्ड से और जुड़े हुए हैं एंजाइम से। तो कुछ इस तरह से जो एडजॉर्प्शन काम करता है। अब बात करते हैं इसके बॉन्डिंग की कि इसकी जो बॉन्डिंग है वो फिजिकल रहती है। और ये क्या है, इसमें जो कैरियर का जो मटेरियल है वो दो तरह का यूज किया जाता है, एक तो होता है इनऑर्गेनिक और एक होता है ऑर्गेनिक। तो इनऑर्गेनिक में जो है कैरियर यूज किया जाता है alumina, silica, calcium phosphate, glass. तो ये क्या है इनऑर्गेनिक जो है कैरियर्स है। और बात करें ऑर्गेनिक कैरियर्स की तो स्टार्च, सीएमसी, सीएमसी का मतलब होता है कार्बोक्सिलिक मिथाइल सेलुलोज और या फिर डीईएई सेलुलोज। तो इस तरह से जो है दो तरह के कैरियर यूज किए जाते हैं एब्जॉर्प्शन मेथड में, और दोनों के बारे में मैंने आपको बता दिया। और जो फोर्स है वो फोर्स कौन सा काम करता है, वैन डर वाल फोर्स काम करता है और हाइड्रोजन के वीक बॉन्ड के थ्रू ये जुड़े रहते हैं। बात करते हैं इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज की कि क्या इसके फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है। तो ऑब्वियसली इसका फ़ायदा सबसे ये है कि इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं रहता, कोई मशीनरी यूज नहीं करनी, कोई कुछ नहीं यूज करना रहता। तो बेसिकली ये एक तो बहुत ही ज़्यादा सस्ता रहता है। तो सबसे पहला पॉइंट है हमारा it is easy and simplest method. तो इजी तो ये है ही क्योंकि आसान है बहुत ही ज़्यादा, सिंपलेस्ट भी है क्योंकि आपको कुछ नहीं करना, बस एंजाइम लेना है, उसके ऊपर आपको जो है कैरियर्स को छिड़क देना है। तो ये हो गया हमारा एडजॉर्प्शन मेथड। तो बहुत ही आसान है, ईजी है, सिंपलेस्ट है और वेरी कॉस्ट इफेक्टिव है, यानी इस पर कोई खर्चा भी नहीं आता है, ना कोई मशीनरी यूज करनी, ना कुछ अलग से जो महंगा सामान खरीदना, बस जो है बहुत ही आसान और बहुत ही इफेक्टिव है। अब ऑब्वियसली ये इफेक्टिव है तो इसके ऑब्वियसली ये थोड़ा सा सस्ता है, तो इसके हिसाब से इसके कुछ डिसएडवांटेज भी होंगे। तो बात करते हैं तो in this method carriers are attached with enzyme with weak forces so they can so they can be removed. तो बेसिकली हमने इसमें क्या किया था कि जो एंजाइम एंजाइम के ऊपर जो हमने कैरियर्स को छिड़क दिया तो वो क्या एक वीक हाइड्रोजन बॉन्ड के थ्रू जुड़ गए थे। तो वीक का मतलब है कि वो जो बॉन्ड है वो आसानी से रिमूव हो सकता है, वो टूट सकता है, और यानी जिस फोर्स के साथ वो जुड़ा हुआ है वो वीक फोर्स है, तो उसकी वजह से क्या है जो कैरियर्स है वो एंजाइम से अलग हो सकते हैं। दूसरा हमारा जो पॉइंट वो है enzyme can be form a linkage matrix with the carrier. तो इसका मतलब होता है कि जो एंजाइम होते हैं वो क्या करते हैं, कैरियर्स के साथ एक लिंकेज मैट्रिक्स बना लेते हैं, यानी एक तरह से वो क्या है बहुत ही ज़्यादा मजबूत तरीके से वो क्या एक लेयर सी बना लेते हैं अपने ऊपर कैरियर की, और फिर उसे हम जब रिमूव करते हैं तो वो आसानी से रिमूव नहीं होती है। तो एक तरह से क्या है लिंकेज मैट्रिक्स उनके ऊपर फॉर्म हो जाता है एंजाइम के ऊपर कैरियर्स का। तो यहाँ पे हमारा एडजॉर्प्शन मेथड खत्म हो चुका है, जिसमें हमने एडवांटेज देख लिए, डिसएडवांटेज देख लिए और बाकी सारी चीज़ें हमने देख ली। कैरियर्स का जो मटेरियल होता है वो दो टाइप का होता है, इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक। तो ये हमारा फिनिश हो चुका है।
अब जो हमारा अगला मेथड है वो हमारा एंट्रैपमेंट मेथड, ठीक है। तो एंट्रैपमेंट मेथड का क्या मतलब होता है? तो एंट्रैप का मतलब होता है एक तरह से क्या है, ट्रैप है ना, एक तरह से क्या है, जाल। तो इस ये वाला जो मेथड है वो भी काफ़ी अच्छा मेथड है। तो इसमें क्या है, जो एंजाइम होता है वो हमारा बीच में आ जाता है और इसके ऊपर क्या है, एक तरह से जो है जाल बुन दिया जाता है, यानी एक तरह का केज जो है इसके ऊपर लगा दिया जाता है। तो एंजाइम क्या है, अंदर हो गया और इसके ऊपर एक केज बन गया, एक जाल बन गया, ठीक है। तो इस तरह से जो है एंजाइम को जो है प्रिजर्व करके रखा जाता है, यानी एंजाइम का जो है इमोबिलाइजेशन किया जाता है। तो in this method the carrier behave like a special cage and enzyme molecule are entrapped within this cage. तो जो कैरियर होता है वो किस किस तरह से वेव करता है, लाइक अ केज, है ना, एक जाल की तरह जो है वेव करता है, यानी एक जाल बना लेता है और एंजाइम मॉलिक्यूल क्या है उसके अंदर चला जाता है, यानी उसके अंदर फंस जाता है, एंट्रैप्ड हो जाता है। तो इस तरह से जो है कुछ ये वाला मेथड जो है यूज किया जाता है। तो ये हो गया अपना कैरियर केज की तरह और ये हमारा इसके अंदर हो गया एंजाइम जो क्या है फंसा हुआ है उसके अंदर। मटेरियल अगर हम बात करें क्या क्या यूज़ किया जाता है, तो cellulose, rubber, glass, silicone, gelatin, starch, ये क्या है इसके अंदर मटेरियल यूज किए जाते हैं एज ए कैरियर। एडवांटेज की बात करें तो it is better than adsorption because it has better mechanical strength. तो वैसे ही अच्छा है, काफ़ी अच्छा है, लेकिन क्या है सबसे बेस्ट नहीं इसे बोल सकते हैं, लेकिन ये एडजॉर्प्शन जो हमारा मेथड था उससे काफ़ी अच्छा है, है ना, क्योंकि इसकी जो मैकेनिकल स्ट्रेंथ यानी जो केज है, केज के अंदर से क्या है एंजाइम बाहर नहीं निकल सकता, एक तरह से ये फंसा हुआ है। इसकी जो स्ट्रेंथ है वो क्या है एडजॉर्प्शन मेथड से काफ़ी अच्छी है। दूसरा हम बात करें तो in this method denaturation of enzyme is avoided. तो इसमें क्या है एंजाइम के एंजाइम के किसी रिएक्शन के थ्रू नहीं जुड़ा है, केवल जो है केज के अंदर जो है फंसा हुआ है एक तरह से। तो वो इसमें जो डीनेचुरेशन है यानी जो एंजाइम का जो शेप है, साइज है, उसके अंदर कोई रिएक्शन नहीं हो रही है, तो क्या है इसका जो डीनेचुरेशन होता है एंजाइम का वो क्या है बिल्कुल नहीं होगा। तो ये डीनेचुरेशन है एंजाइम का वो क्या है बिल्कुल नहीं होगा। तो कोई रिएक्शन नहीं हुई इसके अंदर, यानी कोई भी जो कैरियर है वो रिएक्शन के थ्रू उससे नहीं जुड़ा है, वो केवल एक केज बना रहा है जिसके अंदर एंजाइम फंसा हुआ है। तो इस तरह से क्या है कोई डीनेचुरेशन भी नहीं होगा। बात करें डिसएडवांटेज की तो they have enzyme leakage problem. तो वैसे तो इसके ऊपर केज बना हुआ है, लेकिन क्या है एंजाइम इसके अंदर से लीक कर सकता है क्योंकि वो किसी रिएक्शन के थ्रू नहीं जुड़ा है, केवल उसके अंदर फंसा हुआ है, तो वो क्या है एक तरह से लीक कर सकता है। सेकंड हम बात करें तो the capacity of enzyme loading is very low. तो एंजाइम की जो लोडिंग है यानी एंजाइम ज़्यादा से ज़्यादा एंजाइम को एक केज के अंदर नहीं भरा जा सकता है, यानी एक केज के अंदर के, केवल एंजाइम के एक ही मॉलिक्यूल को ट्रैप किया जाता है। तो इस तरह से जो उसकी कैपेसिटी रहती है एंजाइम लोडिंग की वो काफ़ी कम रहती है। नेक्स्ट हम बात करें अगले मेथड की तो वो हमारा माइक्रो एनकैप्सुलेशन। तो माइक्रो एनकैप्सुलेशन क्या होता है, तो ये काफ़ी अच्छा मेथड है, इसके बारे में हम जान लेते हैं। तो इसमें क्या होता है जनरली एक माइक्रो कैप्सुलेशन में क्या रहता है कि इसमें दो चीज़ें ली जाती हैं। तो इसमें एक तो लिपिड लिया जाता है, एक एंजाइम लिया जाता है, दो चीज़ें ली जाती हैं। तो ये हो गया हमारे लिपिड के मॉलिक्यूल्स, ये हो गया हमारे एंजाइम के मॉलिक्यूल्स। बेसिकली किया किया जाता है कि एंजाइम को जो है बीच में रखा जाता है और लिपिड के क्या है चारों तरफ मॉलिक्यूल्स जो है लगा दिए जाते हैं एंजाइम के। और फिर ये मॉलिक्यूल्स क्या है, जैसे लिपिड है तो लिपिड क्या है एक तरह से जो फैटी जो वो रहते हैं, यानी थोड़े से ऑयली जो सब्सटेंस रहते हैं, तो वो उन्हें हम लिपिड्स बोलते हैं। तो जनरली बेसिकली इनकी जो ड्रॉप्स होती हैं लिपिड की, वो क्या इतने पास पास जो है उन्हें रखा जाता है और एंजाइम उसके अंदर होता है। फिर क्या है, ये जो ड्रॉपलेट्स हैं ये क्या है आपस में धीरे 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 जो है मिलके एक सिंगल ड्रॉप बना लेती हैं, जिसके अंदर क्या है हमारा एंजाइम हो जाता है। तो छोटी छोटी ड्रॉपलेट्स से क्या है धीरे धीरे करके एक सिंगल ड्रॉप बन जाती है और इसके अंदर हमारा एंजाइम आ जाता है। तो इस तरह से कुछ एक लिपोसोम का जो है ये फॉर्मेशन हो जाता है यहाँ पे। तो इस तरह से ये कुछ काम करता है। तो in this method the carrier used है lipid, lipoprotein and different things, ठीक है। तो इस मेथड में क्या है कैरियर यूज किया जाता है, जिसमें लिपिड हो सकता है, लाइपोप्रोटीन हो सकती है या फिर कोई और भी चीज़ हो सकती है। नेक्स्ट हम बात करें तो they entrap the enzyme molecule within it and form liposomes, है ना। तो इसमें क्या है लिपिड्स के अंदर जो एंजाइम जो मॉलिक्यूल्स अंदर उसके चला जाता है, एंट्रैप्ट हो जाता है और फिर क्या है एक लाइपोसोम का जो है निर्माण हो जाता है। बात करें इसके एडवांटेज की तो it is better method and use for the enzyme which are lipid in nature. तो <clears throat> ये काफ़ी जो है बेटर यानी काफ़ी अच्छा मेथड है और इसे इस तरह के एंजाइम्स के लिए यूज किया जाता है जो एंजाइम क्या है लिपिड होते हैं नेचर में, है ना। तो ये जो लिपिड वाला मेथड है ये उन्हीं एंजाइम्स के लिए यूज किया जाता है जो क्या है लिपिड होते हैं, यानी उनका जो नेचर होता है वो लिपिड वाला रहता है। सेकंड हम इसके डिसएडवांटेज की बात करें तो स्टेबिलिटी इसकी थोड़ी लो होती है, है ना, क्योंकि इसमें क्या है जो लिपिड्स वगैरह हैं वो क्या उसके अंदर जो है रिएक्शन करके और एंजाइम के साथ रिएक्ट कर सकते हैं अंदर, इसकी वजह से इनकी जो स्टेबिलिटी होती है वो लो होती है। और ये थोड़े कॉस्टली रहते हैं क्योंकि काफ़ी सारी इसमें मशीनरी वगैरह यूज होती है, काफ़ी जो है टेक्नोलॉजी यूज होती है, इस वजह से क्या है थोड़ा सा कॉस्ट इफेक्टिव रहते हैं, है ना, तो ये थोड़े कॉस्टली रहते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कोवेलेंट बॉन्डिंग की, जो हमारा फोर्थ मेथड है। तो इसमें क्या है जनरली एंजाइम और जो कैरियर है वो एक बॉन्ड के थ्रू जुड़े होते हैं, जिसे हम बोलते हैं कोवेलेंट बॉन्ड, है ना। तो ये हमारा बिल्कुल अलग मेथड है और काफ़ी जो है इफेक्टिव भी है, यूजफुल भी है और ज़्यादातर इसे यूज किया जाता है। तो इसमें एंजाइम और कैरियर एक बॉन्ड के थ्रू जुड़े होते हैं जिसे हम कोवेलेंट बॉन्ड बोलते हैं, इसलिए इसका नाम है कोवेलेंट बॉन्ड, इसलिए इसका नाम है कोवेलेंट बॉन्डिंग। तो हम बात करते हैं this is the most suitable and stable method. तो एक तो ये सूटेबल है, स्टेबिलिटी भी इसकी अच्छी होती है ऑफ enzyme immobilization, ठीक है। और in this method the carrier formed a covalent bond within the enzyme and make a complex structure. तो इस मेथड में क्या होता है कि कैरियर और एंजाइम के बीच में क्या एक कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्म किया जाता है और जिसकी वजह से क्या है एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बन जाता है और उसकी जो स्टेबिलिटी होती है वो काफ़ी अच्छी होती है।
सेकंड हम बात करें तो those enzymes which have special kind of functional group only they can form this type of immobilization में। तो इसका मतलब है कि इस ये वाला जो मेथड है इसमें केवल उसी तरह के एंजाइम्स को इमोबिलाइज किया जा सकता है जिसमें क्या है एक स्पेशल टाइप का फंक्शनल ग्रुप होगा, तो उसी तरह के एंजाइम्स को जो है यूज किया जाएगा इसमें, उन्हीं को जो है इमोबिलाइज किया जाएगा। तो जैसे इसके बीच में क्या है कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्म होगा एंजाइम और कैरियर के बीच में, तो जो एंजाइम है उसके पास भी क्या है स्पेशल टाइप का फंक्शनल ग्रुप होना चाहिए, तभी इसके बीच में और कैरियर के बीच में क्या है बॉन्ड बनेगा। यानी कैरियर के पास भी स्पेशल फंक्शनल ग्रुप होना चाहिए और एंजाइम के पास भी कुछ स्पेशल जो है फंक्शनल ग्रुप होने चाहिए, तभी जो है कोवेलेंट बॉन्ड उनके बीच में बनेगा और तब जाके एंजाइम इमोबिलाइज हो पाएगा। तो ये हर एंजाइम के लिए नहीं है, केवल उन्हीं उन्हीं एंजाइम्स के लिए यूज होता है जो क्या है स्पेशल फंक्शनल ग्रुप उनके पास होते हैं। तो बात करते हैं कि कौन कौन से स्पेशल फंक्शनल ग्रुप होते हैं। तो सबसे पहला रहता है हमारा एन एच टू, जिसे हम अमीनो ग्रुप बोलते हैं, कार्बोक्सिलिक ग्रुप और फिनाइल ग्रुप, उसके बाद हमारा सल्फोनिक ग्रुप होता है, थायोल रहता है, इमिडाजोल रहता है और इंडोल रहता है। तो इस तरह के जो फंक्शनल ग्रुप है अगर ये एंजाइम के अंदर जो है प्रेजेंट है तब क्या है कोवेलेंट बॉन्ड उनके बीच बन सकता है कैरियर और एंजाइम के। और थर्ड की हम बात करें तो carriers are also having special functional group for this type of immobilize. तो एंजाइम तो हमें क्या स्पेशल फंक्शनल ग्रुप वाला चाहिए, लेकिन साथ में जो कैरियर है उसके पास भी स्पेशल फंक्शनल ग्रुप होने चाहिए, और वो होते हैं हमारे एगारोज, सेलुलोज और पॉलीएलाइल। तो ये क्या है स्पेशल फंक्शनल ग्रुप है कैरियर्स के लिए। तो दोनों तरह की चीज़ें, यानी एंजाइम्स के पास भी ये स्पेशल फंक्शनल ग्रुप होने चाहिए और कैरियर के पास भी स्पेशल ये फंक्शनल ग्रुप होने चाहिए, तभी इनके बीच में क्या है कोवेलेंट बॉन्ड बनेगा। और इसके जो एडवांटेज हैं वो काफ़ी हैं कि this have strong bond so stability is very good, क्योंकि कोवेलेंट बॉन्ड इनके बीच में होता है तो वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है, तो जिसकी वजह से क्या है स्टेबिलिटी जो होती है तो वो क्या है काफ़ी अच्छी होती है। सेकंड हम बात करें तो in this method the chances of leakage is very low. तो क्या है कोवेलेंट बॉन्ड इनके बीच में फॉर्म हो जाता है, जिसकी वजह से क्या है लीकेज के जो चांस है वो बिल्कुल कम हो जाते हैं। थर्ड की बात करें तो they have enzyme high uniformity. तो एंजाइम्स के बीच में क्या है काफ़ी अच्छी जो यूनिफॉर्मिटी रहती है वो काफ़ी हाई रहती है, है ना। और बात करें इसके डिसएडवांटेज की तो the chance of enzyme denaturation is very high due to reaction, क्योंकि इनके बीच में क्या है कैरियर और एंजाइम के बीच में क्या है कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्म होता है ड्यू टू अ रिएक्शन। तो इन दोनों के बीच में पहले रिएक्शन होती है तब जाके जो है एक कोवेलेंट बॉन्ड बनता है। तो इसकी वजह से क्या है जो इसका स्ट्रक्चर है एंजाइम का वो चेंज हो सकता है और इसकी, उसमें क्या है डीनेचुरेशन हो सकता है। सेकंड बात करें तो high amount of bio reagent is needed. तो इसका एक नुकसान ये भी है कि काफ़ी ज़्यादा जो है बायो रीजेंट्स की इसमें ज़रूरत पड़ती है, काफ़ी ज़्यादा कैरियर्स की ज़रूरत पड़ती है, और इस तरह से जो है ये वाला पॉइंट हमारा पूरा हो जाता है। तो ये हमारे दो डिसएडवांटेज हो गए और दो तीन हमारे एडवांटेज हो गए।
सबसे लास्ट हम बात करते हैं क्रॉस लिंकिंग मेथड की। तो ये हमारा enzyme immobilization का सबसे लास्ट मेथड है। तो this method use for those enzymes. तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, बेसिकली इसमें होता ये है कि इसमें काफ़ी सारे जो एंजाइम्स लिए जाते हैं। तो इस तरह से हमारा एक एंजाइम ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, हमारा एक ये एंजाइम, ये वाला भी, ये वाला भी। तो इस तरह से जो काफ़ी सारे एंजाइम लिए जाते हैं, उनके साथ ही काफ़ी सारे जो है कैरियर्स भी ले लिए जाते हैं। इस तरह से उन्हें प्लेस किया जाता है। फिर इनके बीच में क्या है, क्रॉस लिंकिंग हो जाती है, यानी ये कैरियर इस एंजाइम के साथ जुड़ गया, फिर इस एंजाइम के साथ जुड़ गया, फिर ये एंजाइम हमारा यहाँ जुड़ गया, ये कैरियर इस एंजाइम के साथ जुड़ गया। इस तरह से क्या है, सारे आपस में एक दूसरे से जुड़े जाते हैं और क्या है, क्रॉस लिंकिंग कर देते हैं, यानी एक बड़ा ही कॉम्प्लेक्स सा स्ट्रक्चर आपस में बना लेते हैं। तो इस तरह से क्या है, इसे हम बोलते हैं क्रॉस लिंकिंग मेथड, क्योंकि बहुत सारे इसमें कैरियर होते हैं, बहुत सारे एंजाइम होते हैं। इस तरह से क्या है, एक बहुत अच्छा जो है कॉम्प्लेक्स है एक स्ट्रक्चर बना लेते हैं। तो ये हमारा ये वाला मेथड होता है। तो पढ़ते हैं इसके बारे में और जानते हैं क्या कुछ होता है। तो this method is used for those enzymes which have multiple functional group and these multiple functional group react with the different different carrier molecules and form a cross linking structure. तो ये क्या है, उस तरह के जो एंजाइम्स के लिए यूज किया जाता है जिनके पास क्या है मल्टीपल फंक्शनल ग्रुप होते हैं, है ना। तो जैसे हम एक एग्जांपल ले लें कि हमारा एंजाइम है, तो इसके पास क्या है एक फंक्शनल ग्रुप होगा, साथ में इसके साथ क्या है एक और यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप होगा, एक और होगा, एक और होगा। तो इसमें केवल उन्हीं तरह के जो एंजाइम्स को यूज किया जाता है जिस पे क्या है मल्टीपल फंक्शनल ग्रुप होंगे। तो हमारा जो पिछला वाला था जिसमें हमने देखा था कि, अ, तो पिछला वाला था हमारा, तो इससे पिछले वाला जो हमारा, अ, मेथड था जिसमें हमने देखा था कि उसमें क्या एक स्पेशल टाइप का क्या है फंक्शनल ग्रुप होना चाहिए, तब जाके वो कैरियर के साथ कोवेलेंट बॉन्ड बनाएंगे। तो इस तरह से क्या है इसमें भी जो है स्पेशल फंक्शनल ग्रुप होने चाहिए, लेकिन इसमें मल्टीपल होने चाहिए कि एक इधर भी होना चाहिए, एक इधर भी होना चाहिए, एक इधर भी होना चाहिए, तभी तो क्या है ये अलग अलग तरह जो है अलग अलग टाइप से जो है अलग अलग साइड से जो है अलग अलग कैरियर्स के साथ ये जुड़ पाएगा। तो इस तरह से क्या है एंजाइम के पास जो है स्पेशल जो है मल्टीपल फंक्शनल ग्रुप होने चाहिए, तब क्या है उस तरह के एंजाइम्स को जो है इमोबिलाइजेशन इस, इस मेथड से किया जाता है। और ये क्या है जो स्पेशल फंक्शनल जो मल्टी फंक्शनल ग्रुप रहते हैं ये क्या है रिएक्ट करते हैं different type of carriers molecules. तो काफ़ी सारे कैरियर मॉलिक्यूल्स होते हैं, उन सभी के साथ ये रिएक्ट करते हैं और क्या है क्रॉस लिंकिंग स्ट्रक्चर बना देते हैं। और इनका जो स्ट्रक्चर तो होता है वो क्या है थ्री डी स्ट्रक्चर होता है। फॉर एग्जांपल हम बात करें तो ग्लूटर एल्डिहाइड, डाई, डाई एजोबेंजिडीन और हेक्सामेथाइल डाई, अ, सेग्लोनेट और टोल्यूइन डाई आइसोथायोसाइनेट। तो ये उसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं हमारे। एडवांटेज की हम बात करें तो सिंपल होता है, बहुत आसान तरीके से हो जाता है, बस सारी चीज़ें कर दो वो अपने आप जो है क्रॉस लिंकिंग बना लेते हैं अपने बीच में।
मिनिमम एंजाइम लीकेज होता है क्योंकि एक बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होता है, तो जो एंजाइम लीकेज के चांसेज हैं वो बिल्कुल कम हो जाते हैं। कॉस्ट इफेक्टिव रहता है क्योंकि ज़्यादातर जो मशीनरी यूज नहीं होती है, केवल रिएक्शन होती है, तो बहुत ही ज़्यादा सस्ता रहता है। डिसएडवांटेज की बात करें तो एंजाइम मॉडिफिकेशन हो सकता है क्योंकि ये किसी रिएक्शन के थ्रू आपस में जुड़ते हैं, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बन जाता है, तो एंजाइम क्या मॉडिफाई हो सकता है, डीनेचर्ड हो सकता है, उसका साइज उसका शेप जो है बिगड़ सकता है। तो ये इसके कुछ डिसएडवांटेज हो गए। तो ये हो गए हमारे कुछ इसके मेथड जो क्या है enzyme immobilization में यूज किए जाते हैं। तो आपको सबको समझ में आ गया होगा। सबसे लास्ट जो हमारा टॉपिक रह जाता है वो हमारा एप्लीकेशंस ऑफ इमोबिलाइज्ड एंजाइम्स। तो जो एंजाइम जो इमोबिलाइजेशन हम करते हैं तो उसका यूज कहाँ पे होता है, तो उसके बारे में हम देखते हैं, उसके एप्लीकेशंस देखते हैं कि कहाँ कहाँ पे जो है यूज किया जाता है। सबसे पहला रहता है हमारा बायो ट्रांसफॉर्मेशन में, सेकेंडरी मेटाबोलाइट प्रोडक्शन में इसका यूज किया जाता है, बायो सेंसर्स में यूज किया जाता है, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनो एब्जॉर्बेंट ऐसे यानी अलीसा, उसमें भी इसका यूज किया जाता है। और बात करें बायोलॉजिकल वॉशिंग पाउडर्स में यूज किया जाता है, फूड इंडस्ट्री में यूज किया जाता है और सीड जर्मिनेशन। इसके अलावा भी काफ़ी सारे रहते हैं, पर आप इतने एग्जाम्पल याद कर लीजिए, तो एग्जाम वगैरह में अगर पूछा जाता है तो आप ये सारे एप्लीकेशन लिख सकते हो। तो यहाँ पे जो हमारा ये enzyme immobilization वाला टॉपिक है ये हमारा दो पार्ट में जो पूरा कवर हो चुका है। इसके बाद हम जो है बायोसेंसर्स पढ़ेंगे अगले चैप्टर में। तो मिलते हैं अगले चैप्टर में। अगर आपके मन में कोई डाउट है इससे रिलेटेड तो आप जो कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको हाँ उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा, उसका सॉल्यूशन भी दूंगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में नए लेक्चर के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.